आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, sonu sood जो हैं वो थोड़ा मुश्किलों में फंस गए हैं। अब जिस इंसान ने इतना कुछ किया दोस्तों, हीरो, जब सरकार भी नाकामयाब हुई और बहुत मुश्किल था लॉकडाउन में लेबरों को घर पहुंचाना, तब sonu sood आ गया है, शानदार काम किया है। लेकिन क्यों कोर्ट ने उनको फटकार लगाई है, हम इस लेक्चर में जानेंगे। देखिए, रिपब्लिक डे से सेल हमारी शुरू हो चुकी है 26 जनवरी को। 26 जनवरी तक, रिपब्लिक डे तक अट्रैक्टिव ऑफर्स हैं। Test Series हमने लॉन्च की है, आईबी की Test Series आप जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, नेक्स्ट मंथ से मैं ट्रैवल करने वाला हूँ, अपडेट्स यहाँ पे डालूंगा, वन टू वन इंटरैक्ट, इंटरैक्ट मुझसे आप बिल्कुल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको फॉलो करना पड़ेगा इंस्टा पे या ट्विटर पे, वहां पे मैं अपडेट्स डालूंगा, बताऊंगा। देखिए, bombay high court ने sonu sood की एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। मतलब एप्लीकेशन क्या, प्ली उन्होंने रिक्वेस्ट की थी एक तरीके से। इनके जो लॉयर हैं उन्होंने 10 हफ्तों का टाइम मांगा था। क्या मामला है? मामला यह है कि sonu sood ने एक बिल्डिंग बनाई है जुहू में, शक्ति सागर के नाम से। अब इसको इन्होंने होटल में कन्वर्ट कर लिया। परमिशन इन्होंने bmc की ली नहीं। bmc ने कई बार नोटिस भेजे, sonu sood ने इसका जवाब नहीं दिया। और अब जो है, जब bmc अपने फिर उस पे आती है तो आपको पता ही है, तो जब नोटिस का जवाब नहीं मिला तो फाइनली bmc ने बोला कि अब तो उसको तोड़ना ही पड़ेगा, अवैध निर्माण है, ये इलीगल कंस्ट्रक्शन है। sonu sood बोल रहे हैं कि बिल्कुल इलीगल कंस्ट्रक्शन नहीं है, हमने सब रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करके ही किया है। sonu sood पहले लोकल कोर्ट गए, वहां से इनको रिलीफ नहीं मिली। हाई कोर्ट गए, वहां से भी इनको रिलीफ नहीं मिली। अब ऐसा खबरें आ रही कि Supreme Court चले गए हैं, और अगर Supreme Court से रिलीफ नहीं मिली तो समझ लीजिए sonu sood का ये जो शक्ति सागर बिल्डिंग है टूटेगी है। अब हाई कोर्ट ने अपने जजमेंट ने में क्या बोला है? bmc ने बोला है कोर्ट को कि sonu sood ने पूरी रेजिडेंशियल बिल्डिंग एक होटल में कन्वर्ट कर ली है। होटल में आपको कन्वर्ट, मेरा घर है, मैं उसको कमर्शियल बिल्डिंग बनाना चाहता हूं तो मुझे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से लाइसेंस लेना पड़ेगा। ऐसे ही थोड़ी ना, वरना अच्छा बहुत बढ़िया है बेटा, मैं खूब पैसे कमा रहा हूं, सरकार को पैसे नहीं दे रहा हूं। आपको लाइसेंस लेना पड़ता है होटल के लिए। यूजर लाइसेंस इन्होंने लिया नहीं, चेंज ऑफ यूजर लाइसेंस लिया ही नहीं, और यहां पे बिल्डिंग खड़ी कर दी। शक्ति सागर 6 माले की बिल्डिंग है ये, जुहू में है, पॉश एरिया में है। तो यहां पे bmc ने कोर्ट को यही बताया है कि इन्होंने ना ही लाइसेंस लिया, कुछ भी नहीं लिया, और एक बड़ी बिल्डिंग बना ली। अब कोर्ट ने क्या बोला है, जस्टिस छवन थे, उन्होंने sonu sood और bmc को दोनों को सुना और उन्होंने ये बोला है, जस्टिस पीसी छवन ने यह बोला कि देखिए, sonu sood ने ये गड़बड़ किया है, मतलब धोखाधड़ी तो इसमें की है। यहां पे बोला है कि जो कम्युनिकेशन हुआ 4 अगस्त 2018 in reference to bmc notice जो कि 1 सितंबर 2019 को भेज, भेजा गया, कॉर्पोरेशन को इन्होंने 19 जून 2018 का थ्रू हिज आर्किटेक्ट इन्फॉर्म किया कि प्रपोजल बनाए। देखो हुआ क्या, आप समझो इसमें यह है कि कोर्ट ये बोल रही है कि sonu sood ने, देखिए sonu sood ने बिल्डिंग बना ली और bmc का कहना है कि इन्होंने यूजर लाइसेंस नहीं ली। तो Maharashtra regional town planning act के हिसाब से सेक्शन 43 ये कहता है कि अगर मैं अपने रेजिडेंशियल बिल्डिंग में कोई चेंज कर रहा हूं, अल्टरेशन कर रहा हूं, तो मुझे परमिशन की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों यही तो कोर्ट ने बोला है कि आपने अपने आर्किटेक्ट के थ्रू हमसे कहलवाया है कि आपको होटल बनाना है, प्रपोजल दिया है आपने, तो फिर इसका सवाल ही नहीं उठता कि आपकी बिल्डिंग को डिमोलिश नहीं किया जाए। अब आप ऐसे समझिए, यहां पे sonu sood की बिल्डिंग है, वो ये बोल रहे हैं कि मेरा घर है ये और मैं बस उसमें अल्टरेशन कर रहा हूं, कुछ बदलाव कर रहा हूं, तो मुझे लाइसेंस लेने की क्या जरूरत है। लेकिन इन्होंने पहले ही ये नोटिस भेज दिया था कि मुझे एक प्रपोजल फॉरवर्ड किया था कि मुझे अपने घर को होटल बनाना है। तो यही कोर्ट ने इसका संज्ञान लिया कि जब आप खुद ही बोल रहे हैं कि आपको होटल बनाना है तो सेक्शन 43 का काम ही नहीं है यहां पे, है ना। यही कोर्ट ने बोला है कि sonu sood को इश्यूएंस का पहले ही पता लग गया था और उन्होंने प्रपोजल भेज दिया था, ठीक है, chief officer by his communication. तो this itself is sufficient to refuse the relief. हम क्यों आपको टेम्पररी इंजंक्शन दें, हम क्यों रिलीफ दें आपको? यहां पे आपने 10 हफ्तों का टाइम मांगा है, हम क्यों दें आपको जब आपने खुद ही ये मान लिया है कि आप होटल बना रहे हैं। ये है, समझ गए? तो इसीलिए जो इंटेंशन है वो आपके गलत हैं, आप धोखाधड़ी कर रहे हो, ये कोर्ट ने बोला है। 34 पेज का जजमेंट दिया है। और अगर चलो इस सबको, सब चीजों को साइड में रख दो, बार बार आपको bmc ने नोटिस भेजा, आपने उसको भी इग्नोर कर दिया, आपने उसका भी ध्यान नहीं दिया, और जो bmc ने नोटिसेस भेजे हैं दे वर एब्सोल्युटली लीगल, उसमें कोई खामी नहीं है। अब अगर मान लीजिए बिल्डिंग में कुछ क्षति पहुंचती है, क्षति क्या मतलब bmc अगर कार्रवाई करती है तो भाई क्या कॉम्पनसेशन दिया जाएगा, ठीक है, क्या रिलीफ कुछ दी जाएगी? अब देखिए इक्विटेबल रिलीफ देने का भी यहां पे सवाल नहीं उठता है, क्योंकि the answer as already discussed is emphatically in the negative. मतलब आप अनक्लीन हैंड से तो हमारे पास आए हैं, बार बार आपने ब्रीच किया है, जो भी आपको नोटिस भेजा गया उस पर आपने ध्यान नहीं दिया, तो इक्विटी देने का कोई सवाल उठता ही नहीं। यहां पे bmc ने यह भी बोला, मैं आपको बताता हूं कि actor was a habitual offender, habitual offender है ये, लगातार हमने नोटिस भेजा बट इन्होंने इग्नोर किया। और ये बताया गया है कि सूद जो है, sonu sood जो है, उन्होंने जो एडिशंस हैं वो डिसकंटिन्यू ही नहीं किया, लगातार वो एडिशन करते रहे, री इरेक्ट करते रहे और ऑथराइजेशन भी वहां पे नहीं था। तो इसीलिए हाईकोर्ट ने बोला कि there is no application seeking permission and there is no question of retaining the offending structure.
कोई एप्लीकेशन आपकी तरफ से हमारे पास नहीं आई तो आपके जो स्ट्रक्चर है उसको हम रिटेन कर ही नहीं सकते। जो भी इलीगल कंस्ट्रक्शन है उसको गिरना होगा, क्योंकि आप यहां पे मनशाही गलत है। अक्टूबर में दोस्तों यहां पे जो सिविल कोर्ट है sonu sood वहां पे गए थे। फिर अभी इक्कीस जनवरी को हाई कोर्ट, मतलब जनवरी में हाई कोर्ट में गए, फिर हाई कोर्ट का भी अभी यही चौंतीस पेज का जो मैं आपको बता रहा हूं जजमेंट आया। अब sonu sood जो है वो Supreme Court चले गए हैं। ये बिल्डिंग जो है sonu sood और उनकी वाइफ सोनाली के नाम पे है। अब sonu sood की जो ये प्ली है that is on the grounds of equity, मतलब अगर जो भी लीगल आपके पास रेमेडीज हैं और जो डैमेजेस अवार्ड किए जाते हैं, मतलब जो भी कॉम्पनसेशन मिलता है, अगर मान लीजिए वो सही नहीं है, वो आपको लग रहा है कि जैसे आपकी बिल्डिंग तोड़ी और जो लीगल रेमेडीज आपको प्रोवाइड की जा रही है, जो डैमेजेस का अवार्ड दिया जा रहा है, मान लीजिए आपको लगा कि वो सही नहीं है, तो आप कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। तो यहां पे इक्विटी के टर्म्स पे इन्होंने प्ली जो है वो फाइल की है, लेकिन कोर्ट ने सब कुछ नकार दिया और यही बोला है कि भैया बिल्डिंग जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है वो तो गिरेगा ही गिरेगा। हालांकि पुलिस ने अभी तक कोई एफआईआर इस पे दर्ज नहीं की है। तो ये लेक्चर था दोस्तों, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, तेरह हजार दो सौ सब्सक्राइबर है, आप इसी को ही सब्सक्राइब करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ। एक ही चीज कहना चाहूंगा कि sonu sood ने इतना बेहतरीन काम किया है, डेफिनेटली वो मेरे भी हीरो हैं, बहुत लोगों के हीरो, उनको किताब भी पब्लिश हुई। लेकिन अगर आप, आप जितना भी अच्छा काम कर लें, अगर आप, अगर आप कानून के खिलाफ जाएंगे तो सजा तो फिर मिलेगी ही मिलेगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.